भारतीय जनता पार्टी का जो नारा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, वो है बेटी डराओ और बृजभूषण बचाओ। इस देश की सरकार, सरकार के मंत्री, सरकार के सांसद मिलकर एक तरफ उस लड़की के खिलाफ खड़े हो जाते हैं और संरक्षण बृजभूषण शरण सिंह को दिया जाता है कि 15 तारीख तक चार्जशीट फाइल हो जाएगी। क्यों? उनको कैसे पता था? यह चार्जशीट दिल्ली पुलिस ने लिखी है या इस चार्जशीट को लिखने का काम भाजपा के कार्यालय में किया गया है? इस देश की वो बेटियाँ जिन्होंने आपका मान बढ़ाया, जिनके साथ फोटो खिंचाते वक्त थकते नहीं थे MODI जी, जिनको अपने घर की महिला लड़कियाँ बताते थे, 50 दिन से ऊपर हो गया, एक शब्द इस देश के प्रधानमंत्री से नहीं फूटा। अभी थोड़ी देर पहले अमित शाह की दिल्ली पुलिस ने 1000 पन्ने की एक चार्जशीट दायर करी है यौन शोषण के गंभीर आरोपों में घिरे हुए बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ। भाजपा के बाहुबली नेता, रेसलिंग फेडरेशन के चीफ, भारतीय जनता पार्टी के सांसद अमित शाह की आँखों के तारे। इस 1000 पन्ने की चार्जशीट में करीब 500 पन्ने में दिल्ली पुलिस ने बेशर्मी की हर हद पार करते हुए यह साबित किया है कि कैसे यह पॉक्सो का मामला नहीं है और पॉक्सो के मामले में अपनी एफआईआर का कैंसिलेशन कराया है और क्लीन चिट दी है बृजभूषण शरण सिंह को। मैं आपके सामने एक बात रखती हूँ और यह फैसला देश की जनता करेगी। एक अवयस्क लड़की इतने बड़े आदमी के खिलाफ पॉक्सो की शिकायत दर्ज करती है, यौन शोषण का आरोप लगाती है और फिर सारा तंत्र, सारी पुलिस, इस देश की सत्ता, इस देश की सरकार, सरकार के मंत्री, सरकार के सांसद मिलकर एक तरफ उस लड़की के खिलाफ खड़े हो जाते हैं और संरक्षण बृजभूषण शरण सिंह को दिया जाता है और उस लड़की को गलत साबित करने पर लोग तुल जाते हैं। सारा तंत्र एक तरफ है और उसके बाद उसके पिता के हवाले से वो बयान वापस ले लिया जाता है। यह देश की जनता तय करे कि क्या प्रभाव के तहत यह किया गया, क्या सत्ता का दुरुपयोग किया गया? क्या सारा तंत्र एक आदमी को बचा रहा था? क्योंकि अब एक बात साफ है, भारतीय जनता पार्टी का जो नारा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, वो है बेटी डराओ और बृजभूषण बचाओ। पूरी तरह से यह बात साफ तौर से अंकित हो चुकी है। मैं आपसे पूछना चाहती हूं, पॉक्सो का जब गंभीर आरोप किसी के खिलाफ लगता है तो तुरंत कार्रवाई की मांग होती है और वो कार्रवाई होती है तुरंत हिरासत में लिया जाए। 45 दिन तक बृजभूषण शरण सिंह से पूछताछ तक नहीं करती दिल्ली पुलिस। दिल्ली पुलिस एफआईआर तब दर्ज करती है जब सुप्रीम कोर्ट हस्तक्षेप करता है। दिल्ली पुलिस हिरासत में नहीं लेती, पूछताछ नहीं करती। एक बाहुबली व्यक्ति है, इसको आजाद घूमने और छोड़ दिया जाता है कि ये जाए और किसी भी विटनेस को टैंपर करे, किसी भी विक्टिम को डराए, कोई पूछताछ नहीं है। ये मीडिया में इंटरव्यू देके मेडल को पंद्रह-पंद्रह रुपए का बताते हैं। ये मीडिया में इंटरव्यू देके गुड टच और बैड टच की बातें करते हैं। ये अपनी शक्ति का प्रदर्शन रैलियों में करते हैं, लेकिन दिल्ली पुलिस 45 दिन तक आरोपी से और इतने गंभीर आरोपी से पूछताछ नहीं करती। आपसे मैं पूछती हूं, एक अवयस्क लड़की एक तरफ और पूरा तंत्र एक तरफ, क्या वो लड़ सकती है? क्या वो अपनी व्यथा को बता सकती है? मैं आपसे पूछना चाहती हूं, आपके घर में भी बेटियां हैं, आपके घर में भी बहनें हैं, पूरा तंत्र जुटा हुआ था। आज चार्जशीट फाइल होती है, लेकिन खेलकूद के मंत्री ने तो पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी कि 15 तारीख तक चार्जशीट फाइल हो जाएगी। क्यों? उनको कैसे पता था? यह चार्जशीट दिल्ली पुलिस ने लिखी है या इस चार्जशीट को लिखने का काम भाजपा के कार्यालय में किया गया है? और कौन है दूसरी तरफ? इस देश की वो बेटियां जिन्होंने आपका मान बढ़ाया, जिनके साथ फोटो खिंचाते वक्त थकते नहीं थे MODI जी, जिनको अपने घर की महिला लड़कियां बताते थे। 50 दिन से ऊपर हो गया, एक शब्द इस देश के प्रधानमंत्री से नहीं फूटा। यह अलग बात है कि उन बेटियों का अपमान, उन बेटियों के चरित्र पर सवाल उठाने का काम भाजपा के लोगों ने, इनके इकोसिस्टम ने किया और MODI जी चुप रहे और MODI जी संरक्षण देते रहे। लेकिन यह पहली बार नहीं हुआ है और यह अंतिम बार भी नहीं होगा। भारतीय जनता पार्टी हर बार संरक्षण आरोपी को, बलात्कारी को, जो यौन शोषण करता है उसी को देती है। याद है ना कुलदीप सिंह सेंगर, याद है चिन्मयानंद, याद है लखीमपुर का चीरहरण, याद है आपको अंकिता उत्तराखंड की, याद है आपको हाथरस की गुड़िया। हर बार संरक्षण आरोपी को दिया जाता है, हर बार संरक्षण दरिंदे को दिया जाता है, हर बार बेटियों के खिलाफ खड़े होने का काम भारतीय जनता पार्टी, MODI सरकार और खुद इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI करते हैं।
ये एक स्क्रिप्ट है, ये चिर परिचित अंदाज में हर बार संरक्षण आरोपी का होगा, बचाया आरोपी को जाएगा, झोंका भट्टी में देश की बेटियों को जाएगा। हम आशा करते हैं और हमें विश्वास है कि इस देश की न्यायपालिका, इस देश के कोर्ट इसका संज्ञान लेंगे। कैसे 164 का मजिस्ट्रेट के सामने हुआ बयान बदला गया, वो बदला उस दौर में गया जब आरोपी उन्मुक्त रूप से बाहर घूम रहा था, उसके, उसने क्या प्रभाव किसी पर डाला हमें नहीं पता है। लेकिन यह वही दिल्ली पुलिस है जिसने बिना वक्त गवाए, जिसने बिना वक्त जाया किए क्लीन चिट दे दी इस पूरे मामले में। तो फैसला अब इस देश को करना है, फैसला न्यायपालिका को करना है और हम आशा करते हैं, हमें विश्वास है कि कानून में, इस देश के न्यायालयों में अभी न्याय जिंदा है और इन बेटियों को और खासतौर से उस अवयस्क बेटी को जरूर न्याय मिलेगा। लेकिन सरकार से हर तरह की उम्मीद इस देश की बेटियाँ छोड़ दें, क्योंकि अगर सरकार के किसी नुमाइंदे के खिलाफ आप खड़े हैं तो आपके खिलाफ पूरी सरकार, पूरा तंत्र, निरंकुश पुलिस, इस देश की एजेंसियाँ, इस देश के सांसद, इस देश के मंत्री और इस देश का प्रधानमंत्री खड़ा मिलेगा आपको। अगर आपके इस पर कुछ सवाल हो तो हम जरूर उसको लेना चाहेंगे। I will actually briefly make a statement in English on this. Just a little while back, the Delhi police has filed a thousand pages charge sheet against Brijbhushan Sharan Singh. Over 500 pages of that charge sheet are dedicated to how a clean chit has been given to him, and the whole case under POCSO has been withdrawn. The law of POCSO says that the moment a case is filed, the perpetrator, the supposed perpetrator of that crime has to be arrested because he should not tamper witnesses, he should not intimidate victims. Nothing of that sort happened with the BJP MP. Nothing of that sort. He was at large, absolutely free for 45 long days. He could have done anything. He was giving television interviews, calling the medalists 15, uh, you know, available for 15 rupees. He was talking about good touch, bad touch. He was talking about how he's going to teach a lesson to people. Not a word from the Prime Minister or the Home Minister of this country. The same Delhi police that took a month to file an FIR in the first place and had to do so after the Supreme Court's intervention was very quick to give a clean chit. But the reality is that when you have a man as strong and as powerful as Brijbhushan Sharan Singh and the entire government, the entire system, the agencies, the police, the MPs, the ministers, all standing with him, what chance does a minor girl have to seek justice? That's the question people of this country and all of you should answer today.
I also think it's a pattern, it's a script. Whenever there is a crime against women, whenever, the BJP will always be found standing with the perpetrator of the crime and never with the girl. You begin with Kuldeep Singh Sengar, you go to Chinmayanand, you go to Hathras, you go to Lakhimpur, you go to Uttarakhand. Woman is she herself because the government MODI is going to solidly stand perpetrator of that crime, and this is no exception either. But we do hope that the courts in this country are going to take cognizance of this matter. The courts of this country will take cognizance of the matter that for 45 long days, the MP was not questioned once. The courts will take cognizance of the fact that the magistrate statement changed twice, under what circumstances. The courts will look into this. The courts will take cognizance of the fact that India's most decorated athletes were brutally beaten up by the same Delhi police, intimidated, dragged on the streets of Delhi, and the government kept absolutely quiet. That's the reality of this case. The Delhi police, along with its master-in-chief Amit Shah, stand exposed. But today I hate to say that the man who stands exposed completely before this country is India's elected Prime Minister, Narendra MODI, for his complicity, for his silence, and for the patronage he offers to perpetrators of crime. इस पर अगर आपके कुछ सवाल हो तो उसको हम लेंगे। जी,
ये पूरा मामला जहाँ से इसमें नाबालिग लड़की के बयान से शुरू हुआ, कोर्ट में जिस दिन लड़की का बयान हुआ था उसके दो दिन बाद से लेकर और आज तक लगातार ये कहा जा रहा है सूत्रों के माध्यम से कि लड़की ने जो है वो अपना बयान नाबालिग लड़की ने वापस ले लिया। इस बात को लेकर क्या कभी स्पष्टता हो पाएगी कि लड़की ने बयान किस आधार पर वापस ले लिया जब वो शुरुआत में आरोप लगाई, और सूत्रों के माध्यम से क्लीन चिट जो है वो चार्जशीट दाखिल होने के पहले ही दे दी गई।
मैं ये सूत्र कौन है और ये सूत्र किसके लिए काम करते हैं? ये सूत्र भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में बैठे हुए लोग हैं, पीएमओ में कार्यरत लोग हैं। ये सूत्र कौन है मैं जानना चाहती हूं। ये सूत्रों ने तो 15 दिन पहले ही कह दिया था कि कोई मामला ही नहीं है बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ। ये अलग बात है कि जब मीडिया ने उठाया तो दिल्ली पुलिस को उसका खंडन करना पड़ा। आज दिल्ली पुलिस ने फिर वही कर दिखाया है। ये सूत्र कौन है, ये किसके लिए काम करते हैं? क्या ये वही सूत्र हैं जो भविष्यवाणी कर देते हैं कि 15 तारीख को चार्जशीट दायर होगी? दिल्ली पुलिस इस देश के खेलकूद मंत्री को रिपोर्ट करती है क्या? कैसे पता था उन्हें? कहां से उनके पास डेट आई थी? दिल्ली पुलिस एक स्वतंत्र कानून व्यवस्था बनाने वाली पुलिस है या अनुराग ठाकुर के ऑफिस में बैठकर एफआईआर लिखने वाली या चार्जशीट लिखने वाली पुलिस है? कौन है ये सूत्र?
और आप गलत हैं, मैं आपकी इस बात का खंडन करती हूं। यह मामला बेटी के बयान से नहीं, यह मामला 17 अगस्त 2021 से शुरू हुआ था, जब विनेश फोगाट ने इस देश के प्रधानमंत्री को यौन शोषण के मामलों के बारे में अवगत कराया था और प्रधानमंत्री ने कहा था आपकी बात सुनी जाएगी, कार्रवाई होगी और आपके पास खेलकूद मंत्रालय से फोन आएगा। वो आज भी उस फोन का इंतजार कर रही है। 17 अगस्त 2021 को इस देश के प्रधानमंत्री को पॉक्सो की शिकायत, यौन शोषण के मामले के बारे में पता था, प्रधानमंत्री क्यों चुप रहे? क्यों दिल्ली पुलिस प्रधानमंत्री से पूछताछ करने नहीं गई जब पॉक्सो का मामला दायर हुआ? क्योंकि पॉक्सो का कानून यह कहता है और साफ तौर से यह कहता है कि अगर आपको पॉक्सो के मामले में कुछ पता चला है तो आपके साथ भी उतनी ही छानबीन होगी जितनी परपिट्रेटर ऑफ क्राइम, जितनी आरोपी के खिलाफ। तो ये मत बोलिए ये मामला इन लड़कियों ने शुरू किया, ये मामला 2021 अगस्त में प्रधानमंत्री को के संज्ञान में जब ये लाया गया तभी से शुरू हो गया था। और आज लगभग दो साल बाद प्रधानमंत्री ने चुप्पी अपनी तोड़ी नहीं है और कार्यवाही हुई नहीं है।
क्या आपको लगता है बाकी क्योंकि सात टोटल एफआईआर दर्ज हुई थी, छह बालिग थे और एक नाबालिग थी, बाकी जो छह बालिग महिला WRESTLERS के केस है वो कमजोर होंगे इसके बाद?
मुझे नहीं लगता केस कमजोर होगा। मुझे इस देश की न्यायपालिका पर भरोसा है, मुझे इस देश की कानून पर भरोसा है और मुझे लगता है कि इस देश की जनता ने एक तौर से तय कर लिया है कि न्याय ना होने का परिणाम यह है कि देश की सबसे डेकोरेटेड, सबसे ख्याति प्राप्त, सबसे बहादुर, सबसे बड़ी हौसले वाली लड़कियों को सड़कों पे घसीटा जा रहा था और एक सम्राट अपना राज्याभिषेक करा रहा था। मुझे लगता है जो दिल्ली पुलिस कर रही है और जो बर्बरता दिल्ली पुलिस ने करी है, जो निरंकुशता सरकार ने दिखाई है, जो नैतिक दिवालियापन सरकार का है, वो एक्चुअली इस मामले को और पुरजोर करता है। वो दिखाता है कि अब कानून ही, अब न्यायपालिका ही इस देश को बचाएगी, क्योंकि सरकार तो आरोपी को बचाने में बिल्कुल मशगूल है, बिल्कुल मस्त है। तो मुझे नहीं लगता उनका केस कमजोर होता है, मुझे लगता है सरकार की निरंकुशता को देखते हुए उनका केस और मजबूत होता है। और सवाल यह उठता है कि दो साल तक प्रधानमंत्री इस पूरे मामले पर चुप क्यों रहे?